लड़कियां आई, उनके लिए सैनिटरी पैड का व्यवस्था होना चाहिए।
और इतने दिनों में ऑब्जर्व किया हूँ विश्वविद्यालय में कि केवल यहाँ कमियाँ ही कमियाँ हैं।
कॉलेज की जो लाइब्रेरी है वहाँ सारी किताबें पुरानी एकदम आदम जमाने की हैं।
यहाँ पे प्लेसमेंट ग्रुप का जो है वो एक्टिवनेस नहीं है, थोड़ा सा भी नहीं है।
मैं चाहता हूँ कि पहले कि यहाँ कैंटीन की सुविधा नहीं है तो वो सुविधा ज़रूर लाई जाए।
पटना विश्वविद्यालय में छात्र संघ चुनाव का बिगुल बज चुका है और इस वक्त हमारे साथ NSUI के छात्र हैं जो कि इस बार चुनावी मैदान में, विश्वविद्यालय के चुनावी मैदान में उतरे हैं और इन लोगों से बातचीत करेंगे कि अपने विश्वविद्यालय के लिए आप लोगों का क्या कुछ मैनिफेस्टो होगा, क्या कमियां नजर आती हैं इस विद्यालय, विश्वविद्यालय में जो जीतने के बाद आप लोग उसको पूरा करेंगे।
देखिए, <clears throat> पटना विश्वविद्यालय में 2015 से छात्र हूँ और इतने दिनों में ऑब्जर्व किया हूँ विश्वविद्यालय में कि केवल यहाँ कमियाँ ही कमियाँ हैं। आप किसी डिपार्टमेंट में जाइए, किसी विभाग में जाइए, हॉस्टल्स हो, गर्ल्स का, गर्ल्स के सेफ्टी का इशू हो, चाहे यहाँ प्लेसमेंट का इशू हो, कॉलेज में डिपो कॉमन रूम जो हो, लाइब्रेरी का इशू हो, सेंट्रल लाइब्रेरी में twenty four into seven library का जो इशू चलता है, मतलब मुद्दा है, वो पूर्व की भांति वर्तमान में भी कंटिन्यू है। तो मेरा मानना है कि छात्र संघ जो तीन साल से लगातार 2017 से जो शुरू हुआ, उन्नीस तक जो चुनाव हुआ, छात्र संघ जो कंटिन्यू तीन साल तक लगातार लोग बच्चे इलेक्ट किए, तो इन लोगों ने उसमें कुछ काम नहीं किया है, वहीं ढाक के तीन पात वाला स्थिति रहा है। तो इस बार मेरा मानना है कि छात्र संघ चुनाव में अगर हम इलेक्ट होकर आते हैं तो प्रॉपर तरीके से हर एक चीज़ को मॉनिटर मैंने किया है, विश्वविद्यालय में अनुभव लिया है और हर एक मुद्दे को मैंने समझा है और काम भी उस चीज़ पर किए हैं। तो आने वाले समय मुझे लगता है कि मैं इसका बेहतर समाधान निकालूंगा और उस पर काम कर-, करूंगा।
तो आप इस बार संभावित उम्मीदवार हैं NSUI के लिए?
बिल्कुल, मैं, मैं अध्यक्ष पद के लिए तैयारी कर रहा हूँ।
किस पद पे चुनाव लड़? अच्छा,
संगठन का जो इस, ये होगा उसको ये किया जाएगा।
इस, इस चुनाव में और भी संगठन के छात्र हैं, एबीवीपी है, जाप है, लेफ्ट की भी कई पार्टियां हैं, NSUI से आप हैं, तो क्या लग रहा है कि इस बार कंपटीशन टफ होने वाला है या आप लोग चुनाव आराम से जीतेंगे, या फिर आ, कौन सी पार्टियां हैं जो लग रहा है कि आपको कंपटीशन टफ होगा, छात्रों का रुझान उस छात्र संगठन के साथ ज्यादा है?
देखिए, मुझे लगता है कि कंपटीशन कोई एक परसेंट भी टफ नहीं है, क्योंकि जिस तरह से मैंने पटना विश्वविद्यालय में एक्सरसाइज किया है और रेगुलर छात्रों के बीच में रह के मैंने समय दिया है, मुझे लगता है किसी भी छात्र संगठन के पास वैसा कोई उम्मीदवार नहीं है। मैंने हर एक छात्र से उस तरीके से अपने आप को प्रेजेंट किया है, रिप्रेजेंट किया है और इंटरेक्शन मेरा जिस तरह का रहा है, छात्र पूरी तरह से हमारे साथ प्रभावित हैं और न्यूट्रल छात्र हमारे साथ जुड़ रहे हैं। रेगुलर मेरे साथ छात्रों का इंटरेक्शन होता है और रेगुलर मेरे साथ सौ पचास लड़के जुड़ते जा रहे हैं। तो चुनाव तक हमको लगता है कि मैक्सिमम छात्र मेरे साथ जुड़ जाएंगे और पटना विश्वविद्यालय में भारी बहुमत से हम लोग चुनाव जीतने जा रहे हैं।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम शाश्वत शेखर है।
आप भी इस कॉलेज के, इसी यूनिवर्सिटी के छात्र हैं?
बिल्कुल बिल्कुल।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम लखन कुमार सिंह हुआ, मैं NSUI से हूँ।
कितने साल से इस यूनिवर्सिटी में है?
मैं पाँच साल से इस विश्वविद्यालय में हूँ। मैं पटना कॉलेज से ग्रेजुएशन किया, अभी मास्टर्स कर रहा हूँ दरभंगा हाउस से।
क्या क्या कमियां आपको नजर आई है इस विश्वविद्यालय में जो अगर आप लोग चुनाव जीतते हैं, आपकी पार्टी के छात्र नेता अगर चुनाव जीतते हैं तो वो लोग इस कमियां को पूरा करने की कोशिश करेंगे?
देखिए, यहाँ जो मूलभूत चीजें होती हैं जो आपको मिलनी चाहिए, जो छात्रों की मूलभूत वस्तुएं मिलनी चाहिए, जैसे कि आपको कॉलेज गए, कॉलेज में आपको पानी पीने के लिए नल चाहिए। यहाँ किसी भी कॉलेज, किसी भी डिपार्टमेंट में आपको जो है आरओ का व्यवस्था नहीं है। लड़कियां भी आती हैं कॉलेज में, लड़कियां आई, उनके लिए सैनिटरी पैड का व्यवस्था होना चाहिए। सैनिटरी पैड किसी भी डिपार्टमेंट में नहीं। इवन आपको हर एक कॉलेज में भी अगर एक सैनिटरी पैड वेंडिंग मशीन अगर लगा दिया जाए तो आज तक नहीं लगा है।
दूसरा है कि लाइब्रेरी का अगर हम देखें तो कॉलेज की जो लाइब्रेरी है वहाँ सारी किताबें पुरानी एकदम आदम जमाने की हैं। दूसरी बात है सेंट्रल लाइब्रेरी एक है, सेंट्रल लाइब्रेरी चलता है, उसमें बहुत सारी समस्याएं हैं, जैसे बुक वगैरह नहीं ले जाने देते, उसमें बुक जो है वो पुरानी एडिशंस की है। एक नया ई लाइब्रेरी बना है, पिछले साल वो बन गया है लेकिन अभी तक उसको खुलवाया नहीं गया है। वो सबसे बड़ी समस्या है कि किसी चीज़ को हम बना देते हैं लेकिन उसको चालू नहीं कराया जाता है, उसको कंटिन्यू नहीं किया जाता है। ये सब समस्याएं हैं हम लोग को। फिर अगर देखें कॉलेज की इंफ्रास्ट्रक्चर की, तो आप किसी किसी अगर कॉलेज के अंदर किसी भी क्लासरूम के अंदर जाइएगा तो वहाँ विद्यार्थी पढ़ रहा है, उस समय उसका छत अगर गिर जाए तो आप, आपको हार्ट अटैक आ जाएगा कि अरे यार क्या हो गया।
मतलब कॉलेज के छत की स्थिति जर्जर नजर आती
बहुत ज्यादा जर्जर। आप किसी छत को जाके, अभी तो कॉलेज बंद है, आप किसी छत का जाकर कवर करिएगा, उसके छत में बहुत सारे दरार पड़े हुए, कभी भी गिर सकते हैं।
है, इन चीजों को आप लोग ठीक करेंगे?
बिल्कुल बिल्कुल, हम लोग देखिए ये ठीक तो हम नहीं करेंगे, लेकिन छात्र एक प्रतिनिधि क्या होता है कि एक समन्वय बनाता है पदाधिकारी और छात्रों के बीच, वो दबाव बना सकते हैं। वी आर प्रेशर ग्रुप, हम लोग प्रेशर ग्रुप है, दबाव समूह है, हम लोग दबाव बना के इसको ठीक करवाएंगे। देखिए हर एक प-, बिहार के हर एक विश्वविद्यालय में शिक्षकों की कमी है, लेकिन शिक्षक नियुक्त करना हमारे बस की बात नहीं है, लेकिन हम लोग दबाव बना सकते हैं कि आप शिक्षकों को नियुक्त करिए।
मतलब आप छात्रों की आवाज बनेंगे।
बिल्कुल, हम लोग छात्रों की आवाज बनेंगे। इसके लिए सरकार के खिलाफ भी अगर जाना पड़े तो हम लोग जाएंगे।
तो सरकार के खिलाफ जाकर के आप लोग छात्रों की आवाज बनेंगे, क्या क्या आप लोग करेंगे जीतने के बाद चुनाव?
अभी पहला तो जो कॉलेज में लाइब्रेरी फैसिलिटी है उसमें नए एडिशन का बुक का ऐड होना ज़रूरी है। जैसे बीएससी स्टैटिस्टिक्स ऑनर्स है उसमें नया नए एडिशन का बुक होना चाहिए। डिपार्टमेंटल लाइब्रेरी जो है उनमें क्या होता है कि बुक तो है लेकिन वो लेटेस्ट एडिशन की नहीं है, पहली बात। दूसरा जो है वो स्मार्ट का smart class facility and lab facility. Statistics में क्या होता है कि जो भी आप पढ़ें उसको इम्प्लीमेंट करना ज़रूरी होता है, रियल लाइफ से जोड़ा। जैसे मान लीजिए पॉपुलेशन सेंसस है, एम ओ एस पी आई का रिपोर्ट है, तो उसमें जो लीडिंग ग्रुप्स होते हैं उसको पढ़ना होता है, उसके लिए लैब फैसिलिटीज़ नहीं है हमारे स्टैटिस्टिक्स डिपार्टमेंट में। उसके बाद क्या है, प्लेसमेंट सेल का एक्टिव होना। यहाँ पे वोकेशनल कोर्सेज भी चलते हैं और रेगुलर कोर्सेज भी चलते हैं। अगर आप स्टैटिस्टिक्स को लेंगे तो अगर आपको प्रोग्रामिंग आता है तो उसमें प्लेसमेंट अच्छे होते हैं और वोकेशनल सेल का तो है ही, लेकिन यहाँ पे प्लेसमेंट ग्रुप का जो है वो एक्टिवनेस नहीं है, थोड़ा सा भी नहीं है। दूसरा, और उसके बाद जो अगर दूसरे कॉलेज को लें तो उसमें गर्ल्स, गर्ल्स का जो सिक्योरिटी है उसको भी लो कैटेगरी में देखा जाता है।
अच्छा, क्या लगता है कि इस विश्वविद्यालय में लड़कियों, लड़कियां जो है वो कैंपस में सुरक्षित नहीं रहती, उन पे कमेंट पास किया जाता है लड़कों के द्वारा?
समटाइम्स, अब हमेशा क्या होता है कि कभी-कभी जो ग्रुप्स होते हैं वो एक्टिव होते हैं इस बारे में और उनके सिक्योरिटी को लेकर हमने बात किया है और इसको कैसे रिसॉल्व करेंगे फ्यूचर में, हम इस पे हम जरूर बात काम करें।
इस पे आप लोग करेंगे जरूर।
हाँ, और ये क्या है कि जैसे मान लीजिए कि हॉस्टल इंफ्रास्ट्रक्चर, हॉस्टल इंफ्रास्ट्रक्चर में जो मिनिमम क्वालिटी की फैसिलिटी चाहिए वो नहीं है। जैसे मान लीजिए कि बाथरूम फैसिलिटी हो गया, वॉशरूम हो गया, साफ सफाई रहता है, लेकिन बहुत हम लोग को बार बार एप्लीकेशन लिखना पड़ता है स्टूडेंट का उस पर सिग्नेचर लेना पड़ता है, तब साफ सफाई होता है।
साफ सफाई कैसे रहता है?
उसके बाद ट्रांसपेरेंसी नहीं है, यानी डॉक्यूमेंटेशन का जो ट्रांसपेरेंसी होता है कि जैसे मान लीजिए कि हमने सुपरिटेंडेंट को लेटर एक लिख दिया, एप्लीकेशन लिख दिया, उस पर काम हो रहा है या नहीं हो रहा है, ट्रांसपेरेंसी है या नहीं है, उस पर संज्ञान लिया जाना चाहिए। और दूसरा चीज़ ये है कि जो अलग अलग हॉस्टल्स में फैसिलिटी नहीं ली जाती है। इसका Govind Tiwari, statistics department, second year.
क्या नाम है आपका? Govind Tiwari. क्या नाम है आपका?
आदर्श राज।
क्या चाहते हैं एक छात्र के नाते आप क्या चाहते हैं कि आपके विश्वविद्यालय में कैसी कैसी व्यवस्थाएं होनी चाहिए?
जैसे कि मैं साइंस कॉलेज से हूँ तो मैं चाहता हूँ कि पहले कि यहाँ कैंटीन की सुविधा नहीं है तो वो सुविधा ज़रूर लाई जाए। दूसरी चीज़ ये कि टेक्नोलॉजी का दुनिया है तो टेक्नोलॉजी की दुनिया में यहाँ बहुत ही कम क्लास ऐसे हैं जहाँ प्रोजेक्टर लगा है। आजकल स्कूल में भी प्रोजेक्टर लग चुका है पर यहाँ नहीं लगा है, तो मैं चाहता हूँ कि प्रोजेक्टर की भी सुविधा लाई जाए। तीसरी चीज़ की टीचर्स की कमी है, काफ़ी परमानेंट टीचर्स की कमी है, उस कारण काफ़ी बच्चों को प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है, तो थोड़ी टीचर्स पे भी ध्यान दिया जाए। और जनरली मैं हॉस्टल से भी हूँ तो हॉस्टल में भी रेनोवेशन की कमी है, एक्टिवनेस नहीं दिखता है हॉस्टल में किसी का भी, कोई बहुत कम ही कोई अधिकारी आते हैं हॉस्टल का जायजा लेने, तो उन सब पे भी थोड़ा ध्यान दिया जाए ताकि बेहतर।
तो अभी हमारे साथ एनएसयूआई के छात्र थे, ये सब संभावित उम्मीदवार हो सकते हैं, इनमें से ही कुछ छात्र संभावित उम्मीदवार हो सकते हैं। आने वाले 10 तारीख को जब नामांकन का आखिरी तिथि होगी उस दिन ये लोग नामांकन का पर्चा भरेंगे। 19 तारीख को छात्र संघ का चुनाव होना है। अब ऐसे में 19 तारीख को साफ होगा कि कौन से छात्र संगठन ने कितने सीटों पर बाजी मारी है। अनिकेत कुमार, Bihar Tak, पटना।